हेलो दोस्तों, मैं हूँ rubaiya malick और आप लोग सुन रहे हैं Kahin Ishq Na Ho Jaye. इस कहानी में आगे क्या होने वाला है, आइए सुनते हैं। अनुज एकदम से पीछे पलटता है और अर्जुन को अपने पीछे देखकर हैरानी से कहता है, पापा आप। और उससे भी ज़्यादा हैरानी उसे तब होती है जब अर्जुन के हाथ में हल्दी वाले दूध का गिलास देखता है। अर्जुन उसकी शक्ल देखते हुए कहता है, तुझे क्या लगा कि तू नहीं बताएगा तो क्या मुझे पता नहीं चलेगा? बेटा बाप हूँ तेरा, तेरा चेहरा देखकर ही पता लग गया था कि तुझे भी चोट लगी है। ला चल अब ये दवाई मुझे दे, मैं लगा देता हूँ। अनुज एकदम से अर्जुन के गले लगते हुए कहता है, पापा मुझे नहीं पता था कि आप मुझसे इतना प्यार करते हो। मुझे तो हमेशा से ये लगता था कि आप बस खुशी से प्यार करते हो। अर्जुन उसके गाल पर प्यार से चपेट लगाते हुए कहता है, चल पागल, चल अब लेट जा। अनुज बेड पर उल्टा लेट जाता है। अर्जुन उसकी खरोचों पर दवाई लगाते हुए कहता है, अगर कुछ कहता हूँ तुझे तो तेरे भले के लिए कहता हूँ, पर इसका मतलब ये नहीं है कि तुझसे प्यार नहीं करता, बस जता नहीं पाता हूँ। अनुज बस मुस्कुराकर रह जाता है। अर्जुन बहुत आराम से उसकी पीठ पर दवाई लगा देता है और फिर उसे हल्दी वाला दूध देते हुए कहता है, चल अब ये सारा फिनिश कर। अनुज अपने पापा को कहता है, पापा माँ को मत बताना कि मुझे। अर्जुन कहता है, हाँ जानता हूँ, इस मामले में थोड़ी कमज़ोर है वो, चल अब सो जा, बहुत रात हो गई है। ये कहकर अर्जुन चला जाता है। इधर खुशी अपने कमरे में बैठी लैपटॉप पर सर्च करके देव खुराना के बारे में सारी जानकारी हासिल कर रही थी। खुशी खुद से बड़बड़ाते हुए कहती है, आखिर 6 महीने उस नमूने के साथ काम करना है, मुझे तो उसके बारे में जानकारी होनी ही चाहिए ना। मैं उस नमूने को खुद को परेशान करने का एक मौका नहीं दूंगी। बड़ा आया जंगली बिल्ला कहीं का। उधर देव घर पहुंच गया था। सुनील बाहर गार्डन में टहल रहा था, या कहे कि वो देव का इंतज़ार कर रहा था। देव अपनी ही धुन में चला आ रहा था। सुनील की आवाज़ से देव के कदम चलते चलते रुक जाते हैं। देव पीछे मुड़कर देखता है और कहता है, जी पापा। सुनील चेहरे पर सख्ती लाते हुए कहता है, देखो देव, मैं तुम्हें अच्छी तरीके से जानता हूँ, तो उस बच्ची को ज़रूर तंग करेगा। देव अनजान बनते हुए कहता है, किसकी बात कर रहे हैं आप पापा? सुनील गुस्से से कहता है, बनो मत देव, तुम्हें अच्छे से पता है कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। अगर जानबूझकर तुमने उस बच्ची को तंग किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये कहकर वो अंदर चले जाते हैं। देव मन में कहता है, सॉरी पापा, तंग तो मैं करूँगा ही और इस तरीके से करूँगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा। छिपकली कहीं की मिस बकबक। ये सोचते हुए वो अपने कमरे में चला जाता है। रात गुजर जाती है और सुबह होती है और फिर शुरू होती है सबकी भागदौड़ वाली ज़िंदगी। अर्जुन और गौरव दोनों ऑफिस चले गए थे। अनुज अभी तक सो रहा था क्योंकि रात को देर से सोया था वो। खुशी भी रेडी होकर ऑफिस के लिए निकल गई थी।
उधर देव महाराज अभी तक सो रहे थे। सुनील जी उसकी ये रोज़ रोज़ लेट उठने की आदत से तंग आ गए थे। बड़बड़ करते हुए वो ऑफिस चले जाते हैं। अभी को आज किसी काम से जाना था तो वो लंच टाइम में ऑफिस जाने वाला था। khushi बिल्कुल सही समय पर ऑफिस पहुंच जाती है, क्योंकि वो देव की असिस्टेंट थी तो उसका कैबिन बिल्कुल देव के पास वाला था। ठीक उसी वक्त सुनील जी भी ऑफिस पहुंच जाते हैं। गुड मॉर्निंग सर, khushi की आवाज़ उनके कानों में पड़ती है। सुनील जी भी बड़े अपनेपन से कहते हैं, गुड मॉर्निंग बेटा जी। उन्होंने फिर khushi की तरफ देखकर कहा, मैं बेटा बोल सकता हूँ ना तुम्हें? khushi मुस्कुराते हुए कहती है, ये भी कोई पूछने वाली बात है सर। सुनील कहता है, तो फिर तुम मुझे सर नहीं अंकल बोलोगी। दोनों बात करते करते अंदर चले जाते हैं। अभी अपनी गाड़ी लेकर कहीं जा रहा था। कुछ देर में उसकी गाड़ी एक माल के सामने रुकती है और वो अंदर चला जाता है। वहाँ पर किसी से मिलना था उसको। 12 बजे के करीब देव उठता है और सबसे पहले अपनी ग्रीन टी पीता है। उसके बाद आराम से नहाकर रेडी होकर तकरीबन 1 बजे के बाद वो ऑफिस के लिए निकलता है। क्योंकि अभी तक देव ऑफिस नहीं आया था, इसलिए सुनील जी khushi को गाइड कर रहे थे और वो ये भी जानते थे कि देव khushi को ज़रूर तंग करेगा, इसलिए वो एक तरीके से khushi को तैयार कर रहे थे कि उससे कोई गलती ना हो जाए। पर उन्हें ये नहीं मालूम कि ये khushi है देव से भी 10 कदम आगे, गलती करने पर भी अपनी गलती नहीं मानती। वो दोनों इस वक्त देव के कैबिन में थे। इधर अभी को जिससे मिलना था वो उसका काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा था। वो काउंटर पर खड़ा था ताकि कॉफ़ी का ऑर्डर दे सके। उसके फ़ोन पर कोई मैसेज आता है, वो उसे रीड करने लगता है। रीड करते करते वो आगे बढ़ रहा था। अचानक से किसी के जुल्फ़े उसके चेहरे पर आकर लगती है। उसके बिल्कुल आगे खड़ी दिव्या, जो कि कोल्ड कॉफ़ी ले रही थी, वो एकदम से पलटती है और अभी से टकरा जाती है और सारी कॉफ़ी अभी के शर्ट पर। अभी नज़रें उठाकर उसकी तरफ देखता है। दिव्या कहती है, oh I am sorry, I am really sorry. वो अपने हाथों से उसकी शर्ट को साफ़ करने लगती है और साफ़ करने के चक्कर में उसकी शर्ट और भी गंदी हो रही थी। अभी एकदम से उसके हाथों को पकड़ते हुए कहता है, रिलैक्स, it's okay. Divya ने अभी तक उसे देखा नहीं था, उसका सारा ध्यान तो बस उसकी शर्ट पर था। अभी की आवाज़ सुनकर वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसकी तरफ देखती है तो फिर देखती ही रह जाती है। अभी का वो सुंदर सा चेहरा, वो कातिलाना स्माइल, ऊपर से जिस तरीके से वो बात कर रहा था, उसकी जगह कोई और होता तो दिव्या से लड़ पड़ता। अभी उसके सामने चुटकी बजाते हुए कहता है, कहाँ खो गई मिस?
दिव्या एकदम से अपनी नज़रें फेरते हुए कहती है, सॉरी वो मेरी वजह से आपकी शर्ट। अभी कहता है, कोई बात नहीं, आपने जानबूझकर तो नहीं किया ना। उसे अचानक से खुशी की याद आ जाती है। वो मन में कहता है, एक वो है बिंदास थी जिसकी गलती होने पर भी देव को ही सुनाकर चली गई थी। उसके बारे में सोचते ही उसके चेहरे पर स्माइल आ जाती है। दिव्या तो खो जाती है उसकी स्माइल में। अभी का फ़ोन आता है और वो फ़ोन कान पर लगाकर चला जाता है और दिव्या तब तक उसे देखती है जब तक वो उसकी आंखों से ओझल ना हो गया हो। उसके बाद भी वो मुस्कुराते हुए वहाँ से चली जाती है। इधर किसी महाराजा की तरह देव अपने ऑफिस में आता है और फिर सीधे कैबिन में, ये सोचकर कि वो बकबक पूरे इज्जत के साथ उसे गुड मॉर्निंग विश करेगी। वो अंदर जाता है। सुनील जी उसी की चेयर पर बैठे थे और खुशी उनके सामने वाली चेयर पर बैठकर काम कर रही थी। दोनों को ही देव के आने का पता नहीं चलता। देव जानबूझकर अपना गला साफ करने का नाटक करता है। खुशी एक नज़र पीछे मुड़कर देखती है, फिर वापस अपना काम करने लगती है। देव मन में कहता है, इसकी तो बॉस की कोई इज्जत विज्जत नहीं है क्या इसकी नज़र में? इसे तो अभी मज़ा चखाता हूँ। देव अकड़ के साथ खुशी के पास जाते हुए कहता है, तुम्हें इतनी भी तमीज़ नहीं है मिस बकबक कि जब बॉस आए तो उसे गुड मॉर्निंग विश करना चाहिए। इससे पहले कि खुशी कुछ बोलती, सुनील जी कहते हैं, गुड मॉर्निंग विश करने के लिए मॉर्निंग में उठना भी पड़ता है, रेडी होकर मॉर्निंग में ऑफिस भी आना पड़ता है। उनकी बात पर खुशी को हंसी आ जाती है, जिसे छिपाने की वो नाकामयाब कोशिश कर रही थी। देव उसकी तरफ घूर कर देखता है, बदले में खुशी अपनी गर्दन झुकाकर मुस्कुराने लगती है। देव मन में कहता है, देख लूँगा तुम्हें छिपकली कहीं की, पर पहले पापा को यहाँ से भेजना पड़ेगा। देव अपनी कुर्सी के पास आते हुए कहता है, पापा अपने कैबिन में जाइए। सुनील जी कहते हैं, मुझे किसी ज़रूरी काम से बाहर जाना है। खुशी बेटा, ये फाइल 2 घंटे में पूरी हो जानी चाहिए। खुशी कहती है, जी अंकल। देव हैरानी से दोनों की तरफ देख रहा था। वो मन ही मन खींचते हुए कहता है, बेटा, अंकल, ओ गॉड, पागल हो जाऊंगा मैं इस फ्री के बंधन से। खैर सुनील जी चले जाते हैं। देव अकड़ते हुए अपनी कुर्सी पर बैठता है। वो देखता है कि हमेशा गंदी रहने वाली उसकी टेबल आज कितनी साफ सुथरी लग रही है। तरीके से रखी हुई सारी फाइलें, पेन बॉक्स में सारे पेपर्स को इकट्ठा करके रखा हुआ, हर चीज़ एकदम परफेक्ट। देव मन ही मन उससे इम्प्रेस होता है, पर चेहरे से पता नहीं चलने देता। वो मन में कहता है, हाँ काम करने में तो परफेक्ट लग रही है ये मिस बकबक। वो खुशी की तरफ देखकर ये सब मन में सोचता है, लेकिन मजाल है खुशी उसकी तरफ देख भी ले, उसके लिए तो अपना काम ही सब कुछ है। और ये बात देव देख पा रहा था। वो हैरान था, जहाँ उसकी एक झलक पाने के लिए तरसती रहती हैं लड़कियाँ, वहीं ये सामने बैठी लड़की उसकी तरफ देख भी नहीं रही। Blue jeans, pink shirt top, बालों की हाई पोनी बनाई हुई, आंखों में गहरा काजल होठों पर लिपस्टिक, सिंपल तरीके से रेडी हुई khushi बेहद अट्रैक्टिव लग रही थी। ये पहली बार था जब देव किसी लड़की की तरफ इतनी गौर से देख रहा था, पर अगले ही पल मन में कहता है, मैं इस छिपकली की तरफ ऐसे क्यों देख रहा हूँ। ये सोचते हुए वो अपनी नज़रें हटाता है और सामने रखी फाइल खोलते हुए कहता है, सो मिस बकबक। khushi नज़रें उठाकर उसकी तरफ देखते हुए कहती है, मेरा तुमसे बहस करने का कोई मूड नहीं है, लड़ने के लिए हम अलग से 1 घंटे का टाइम रखेंगे। अब प्लीज़ मुझे काम करने दो, बड़े आए बकबक करने वाले। देव उसी पल चुप हो जाता है, पर अगले ही पल मन में कहता है, अरे बॉस ये है या मैं, मुझे बोलने ही नहीं दे रही है कुछ। वो गुस्से से कहता है, what the hell, ये क्या तरीका है। khushi अपनी सीट से उठते हुए कहती है, ये तरीके छोड़िए और ये देखिए। वो लैपटॉप उसकी तरफ घुमाते हुए अपनी प्रेजेंटेशन दिखाने लगती है और ऐसे करते हुए वो देव के बिल्कुल करीब खड़ी हो जाती है और आगे झुकते हुए वो अपनी उंगलियां तेज़ी से लैपटॉप पर चलाने लगती है। आखिर वो एक बिजनेसमैन की बेटी थी तो उसका हर काम एकदम परफेक्ट होता था। वो कितनी प्रोफेशनल थी ये तो देव उसकी प्रेजेंटेशन देखकर ही समझ गया था, पर मजाल है वो उसकी तारीफ़ कर दे। वो मन में कहता है, मुझसे भी अच्छी प्रेजेंटेशन बनाई है इस छिपकली ने। khushi की आवाज़ से वो होश में आता है। khushi एकदम से कहती है, हाँ। khushi की आवाज़ से वो एकदम से होश में आता है। khushi कहती है, अगर तुम्हें ये प्रेजेंटेशन पसंद है तो फाइनल टच दे दो। देव अकड़ते हुए कहता है, हाँ ठीक है, थोड़ी बहुत कमियां हैं, धीरे धीरे सीख जाओगी। khushi मन में कहती है, नमूना कहीं का, कोई भी गलती नहीं है, पर ज़रा सी भी तारीफ़ नहीं कर सकता। चलो ना करे, मैं भी मरी नहीं जा रही हूँ इसके मुंह से तारीफ़ सुनने के लिए। ये सोचते हुए वो वापस अपनी सीट पर आकर बैठ जाती है और फिर से काम में लग जाती है। इधर देव भी अपने काम में लग जाता है। पूरे कैबिन में इतनी शांति थी कि घड़ी की टिक टिक भी सुनाई दे रही थी। उधर दिव्या वापस घर जा रही थी, पर उसके ख्यालों में बस अभी घूम रहा था। बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो गई थी वो अभी से,
और अभी khushi से अट्रैक्ट हो गया था।
पता नहीं आगे क्या होगा। शायद इन सब की ज़िंदगी एक पहेली की तरह उलझने वाली थी। शायद इसी को ज़िंदगी कहते हैं। ये ज़िंदगी है, उलझेगी नहीं तो सुलझेगी कैसे। इधर अनुज भी अब पहले से ठीक था, हाँ, पर वो आज घर पर ही था। दूसरी तरफ हॉस्पिटल के बेड पर लेटा वो आदमी जब पहले से ठीक था, वो अपने मैनेजर से कहता है, उस लड़के का पता चला? मैनेजर कहता है, जी सर, सब पता चल गया है, आप पहले ठीक तो हो जाइए। वो आदमी कहता है, मैं ठीक हूँ बिल्कुल, तुम डिटेल दो सारी। वो मैनेजर अनुज के बारे में सारी डिटेल्स उसे दे देता है। कुछ देर बाद khushi की फाइल पूरी हो गई थी और इस बीच ना तो देव ने और ना ही खुशी ने, दोनों ने एक दूसरे से कोई बात नहीं की थी। खुशी एक नज़र देव की तरफ देखती है जिसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपनी फाइल में था। वो मन में कहती है, वैसे ये नमूना काम को लेकर तो एकदम सीरियस है और बाकी लड़कों की तरह चिपकता भी नहीं है कि लड़की देखी और हो गया शुरू, चलो बढ़िया है, 6 महीने आराम से निकल जाएंगे। ये सोचते हुए खुशी देव को बुलाती है, एक्सक्यूज़ मी सर। देव को तो अपने कानों पर यकीन नहीं होता कि खुशी उसे इतनी इज्जत से बुला रही है। वो हैरानी से उसकी तरफ देखता है। खुशी भी उसकी नज़रों का मतलब समझ जाती है और मन में कहती है, हाँ सर, वो भी मेरी मजबूरी है जो मैंने तुम्हें सर बोला, लेकिन मन में तो मैंने तुम्हें नमूना ही बोला है। देव जानबूझकर उसे छेड़ते हुए कहता है, क्या तुमने मुझे कुछ कहा? खुशी भी उसी के स्टाइल में कहती है, आपको यहाँ कोई और नज़र आ रहा है क्या? या फिर आपको मेरा सर कहना अच्छा नहीं लगा, या फिर अब आप नमूना सुनकर ही मानोगे? देव गुस्से से कहता है, यू। तो दोस्तों ये वाला एपिसोड यहीं पे ख़त्म होता है। अगले एपिसोड में जानेंगे कि इस कहानी में आगे क्या होने वाला है, आखिर इन सब की ज़िंदगी में कौन सा नया मोड़ आने वाला है। तो आगे के एपिसोड और भी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरे न्यू एपिसोड के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। लाइक शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आप लोगों को ये स्टोरी कैसी लग रही है। अपना ख्याल रखें। बाय दोस्तों।